नमस्कार, मैं प्रिया। आज 10 मई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। किस अस्पताल में कितने बेड है खाली, इसकी जानकारी मिलेगी सिर्फ एक कॉल पर। Covid-19 की इस जंग में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मांगा सबका साथ। बिहार में 12 मई तक बारिश, आंधी और वज्रपात का अलर्ट हुआ जारी। पंचायती राज जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने की उठी मांग। बिहार में चिकित्सक और पैरामेडिकल स्टाफ की अस्थायी नियुक्ति आज से होगी शुरू। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। किस अस्पताल में कितने बेड है खाली, इसकी जानकारी अब मिलेगी सिर्फ एक कॉल पर। Covid-19 के माहौल में अक्सर अस्पतालों में बढ़ती भीड़ के कारण परिजनों को किस अस्पताल में कितने बेड खाली है, इस बात का अंदाजा ही नहीं मिल पाता है। हालांकि अब बिहार सरकार ने परिजनों की मदद के लिए एक विकल्प पेश किया है, जिसके तहत Patna के Covid Care Center में कहां और कितनी जगह खाली है, इसकी जानकारी कोरोना के लिए बनी control room से ली जा सकती है। control room में संपर्क करने के लिए लोग 24 घंटे इन नंबरों पर फोन कर सकते हैं, जिसके तहत control room के लिए लोग zero six one two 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 one nine zero nine zero, two two one nine zero five five, two two one nine zero eight zero, two two four nine nine six four, two two four seven zero one five पर कॉल कर सकते हैं। आपको बता दें कि Patna में 8 जगहों पर कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए कोविड हेल्थ केयर सेंटर चलाए जा रहे हैं। बिहार में चिकित्सक और पैरामेडिकल स्टाफ की अस्थायी नियुक्ति आज से होगी शुरू। Covid-19 के बढ़ते संक्रमण को ध्यान में रखते हुए बिहार में चिकित्सकों और पैरामेडिकल स्टाफ की अस्थायी नियुक्ति का आदेश जारी किया गया है, जिसकी शुरुआत आज से होने वाली है, जिसके तहत संविदा पर नियुक्त होने वाले चिकित्सकों का मानदेय पैंसठ हजार मासिक कर दिया गया है। अस्थायी रूप से नियुक्ति में विशेषज्ञ चिकित्सक को सात हजार रुपए और डिप्लोमा को पांच हजार रुपए प्रति शिफ्ट मानदेय दिया जाएगा। सामान्य चिकित्सकों में एमबीबीएस को चार हजार रुपए प्रति शिफ्ट एवं बीएससी यानी कि नर्सिंग को दो हजार रुपए प्रति शिफ्ट, जीएनएम को पंद्रह सौ रुपए और एएनएम को एक हजार रुपए प्रति शिफ्ट दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अस्थायी रूप से एक साल के लिए एक हजार चिकित्सकों का वॉक इन इंटरव्यू राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में अधीक्षक कार्यालय और जिला में सिविल सर्जन की अध्यक्षता में गठित कमेटी द्वारा किया जाएगा। Covid-19 के इस जंग में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मांगा सबका साथ। Covid-19 के माहौल में बिहार तहस नहस नजर आ रहा है, जहां हर दिन अस्पतालों में हजारों की संख्या में मरीज लाए जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार की जनता से एकजुट होने की अपील की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि कोरोना के खिलाफ इस जंग में सरकार का साथ देना है। सीएम ने बिहार वासियों से आह्वान किया है कि आइए संकल्प लेते हैं कि हम सब मिलकर इस जंग को जीतेंगे। मुख्यमंत्री ने कोरोना के इस संकट में एक के बाद एक तीन ट्वीट्स कर लोगों को साथ आने की अपील की है। उन्होंने आगे कहा है कि Covid-19 की पिछली बार की लहर के मुकाबले बिहार में इस बार की लहर काफी ज्यादा डरावनी है। वहीं इस बार की लहर का मुकाबला भी बिहार को डटकर करना है। आइए संकल्प लेते हैं कि हम सब मिलकर इस जंग को जीतेंगे।
बिहार में 12 मई तक बारिश, आंधी और वज्रपात का अलर्ट हुआ जारी। मौसम वैज्ञानिकों की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार में 12 मई तक बारिश, आंधी और वज्रपात का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो बिहार में मौसम काफी तेजी से बदल रहा है, जिसके चलते पश्चिमी चंपारण, siwan, saran, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज जिले के लिए मौसम विभाग ने चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग के मुताबिक बारह मई तक इन जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश और वज्रपात होने की संभावना जताई गई है। वहीं sitamarhi, madhubani, muzaffarpur, दरभंगा, vaishali, sheohar और samastipur में एक दो जगहों पर गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। कोविड ड्यूटी में लगे मजिस्ट्रेट पुलिसकर्मियों को मिलेगी विशेष प्रोत्साहन राशि। बिहार सरकार ने Covid-19 ड्यूटी में लगे मजिस्ट्रेट पुलिसकर्मियों को लेकर बड़ी खुशखबरी जारी की है, जिसके तहत बिहार सरकार ने अपने आदेश में मजिस्ट्रेट पुलिसकर्मियों को विशेष प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया है। इसके साथ ही अस्पतालों एवं Covid-19 सेंटर में प्रतिनियुक्त नियमित दंडाधिकारी, पर्यवेक्षक एवं पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों को विशेष प्रोत्साहन राशि का भुगतान करने का निर्णय लिया गया है। जिन अधिकारियों का वेतन स्तर छह एवं उससे ऊपर का होगा उन्हें छह सौ रुपये प्रतिदिन मिलेगा। वेतन स्तर पांच एवं नीचे के अधिकारियों कर्मियों को चार सौ रुपये प्रतिदिन विशेष प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके बाद अब यह सुविधा तत्काल इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक लागू रहेगी। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे आनंद मिलिंद की। आनंद आईजीआईएमएस में कोरोना संक्रमितों के इलाज के लिए आज से होगी खास व्यवस्था। Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच आईजीआईएमएस में Covid-19 अमरावती के इलाज के लिए आज से अतिरिक्त बेड मुहैया करवाए जाएंगे, जिसके तहत आईजीआईएमएस में अब बेडों की संख्या बढ़कर तीन सौ पैंतालीस हो जाएगी। फिलहाल वहां संक्रमितों के लिए दो सौ पचासी बेड है। इसमें वयस्क लोगों के लिए दो सौ बीस बेड, बच्चों के लिए ऑक्सीजन बेडों की संख्या चालीस, गर्भवती महिलाओं के लिए ऑक्सीजन युक्त बेड बीस, आईसीयू बेड पचपन और बच्चों के लिए आईसीयू बेड पांच तथा हृदय रोगियों के लिए पांच आईसीयू बेड उपलब्ध है। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर मनीष मंडल ने इस बात की जानकारी दी है। बिहार सरकार ने की विधायकों और विधान पार्षदों की अपनी निधि से खर्च करने की राशि जारी। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच बिहार सरकार ने हाल ही में विधायक और विधान पार्षद को अपने निधि से तीन करोड़ में से दो करोड़ रुपए खर्च करने का आदेश जारी कर दिया है। करने का आदेश जारी किया था, जिसके बाद तैंतीस प्रतिशत की राशि विधायक और विधान पार्षद अपने क्षेत्र में खर्च कर सकते हैं। वहीं अगर विधायक और विधान पार्षद कोरोना से निर्धारित कोष में उस राशि को देना चाहते हैं तो उसमें भी दे सकते हैं। वित्त आयोग द्वारा जारी राशि में कहा गया है कि योजना विकास विभाग डिमांड ड्राफ्ट के जरिए इस मद में आवंटित राशि को बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति के समिति के पीएल खाते में उपलब्ध कराया जाएगा। राज्य स्वास्थ्य समिति जरूरत के अनुसार राशि को कोरोना कोष के बैंक खाते में जमा करेगी। आपको बता दें, विधायकों और विधान पार्षदों को बिहार में हर साल मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास के तहत तीन करोड़ की राशि मिलती है। पिछले साल भी पचास प्रतिशत राशि कोरोना काल में लोगों की मदद के लिए खर्च की गई थी। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने वैक्सीन को लेकर परेशान नहीं होने की दी नसीहत। बिहार में बीते दिन से आखिरकार अठारह साल से ज्यादा उम्र के लोगों को टीका देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने भी लोगों को आश्वस्त किया है कि किसी भी हाल में बिहार में वैक्सीन की कमी नहीं होने दी जाएगी। इस बाबत स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने बताया कि मई में वैक्सीन की सोलह लाख और डोज Patna आ जाएगी। हर दो तीन दिन पर वैक्सीन की खेप आएगी और इसकी बिहार में कोई कमी नहीं होगी। बिहार में कुल दो केंद्रों पर वैक्सीनेशन जारी है। हालांकि पहले ही दिन पोर्टल और व्यवस्था में भारी कमियां सामने आई हैं। Patna में मात्र चौदह केंद्रों पर ही टीकाकरण हो सका है। पंचायती राज जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने की उठी मांग। बिहार में Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच पंचायत चुनाव को स्थगित कर दिया गया है, जिसके बाद पंचायती राज प्रतिनिधियों के कार्यकाल के खत्म होने का समय भी पास आता जा रहा है। ऐसे में पंचायती राज प्रतिनिधियों के कार्यकाल को कम से कम चुनाव होने तक विस्तार करने की मांग उठाई गई है, जिसके तहत भाकपा माले ने लगातार कई बार बयान जारी कर कहा है कि पंचायतों को नौकरशाही के हवाले करने का फैसला स्वीकार नहीं होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सरकार की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल खत्म होते ही सारी शक्तियां अधिकारियों को देने की तैयारी है, लेकिन बिहार की भाकपा माले इस फैसले के खिलाफ खड़ी हो गई है। सड़कों की गुणवत्ता को बेहतर करने के लिए शुरू की गई एक नई पहल। पथ निर्माण विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृतलाल मीणा ने बीते दिन प्रेस विज्ञप्ति जारी की है। प्रेस विज्ञप्ति अनुसार पथ निर्माण विभाग की सड़कों का सात वर्षीय दीर्घकालीन मेंटेनेंस हो रहा है। एजेंसी द्वारा पथों के मेंटेनेंस की स्थिति का तटस्थ मूल्यांकन सुनिश्चित करने के लिए विभाग ने नेटवर्क सर्वे व्हीकल लगाने का निर्णय लिया है। विभाग में इसके लिए निविदा जारी करने की कार्रवाई शुरू हो गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि नेटवर्क सर्वे व्हीकल आधुनिक तकनीकी आधारित वाहन है, जिसमें हाई रेजोल्यूशन कैमरे लगे रहते हैं। यह वाहन की सतह से रखरखाव की स्थिति, पथ के फ्लैग के रखरखाव की स्थिति, पथ में पॉट होल्स की स्थिति, एज ड्रॉप आदि सभी प्रकार के मानक सेवा स्तरों का डिजिटल स्वरूप में कैप्चर करता है और उसके आधार पर रिपोर्ट तैयार किया जाता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से प्रधानमंत्री ने की फोन पर बातचीत। बिहार में Covid-19 की स्थिति लगातार बढ़ती जा रही है। वहीं बिहार में संक्रमण की स्थिति को लेकर बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बातचीत की, जिसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हालात पर चर्चा के साथ साथ हर संभव मदद मुहैया करवाने का भरोसा भी दिया है। साथ ही कोरोना की चेन तोड़ने के लिए सख्ती से पेश आने की बात कही। पीएम मोदी ने राज्य में हो रही वैक्सीनेशन के विषय में भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जानकारी ली। इस दौरान नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री को बिहार की स्वास्थ्य सेवाओं की जानकारी दी। ऑक्सीजन प्लांट लगाने में Bill and Melinda Gates Foundation का मिला साथ। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच ऑक्सीजन प्लांट लगाने की तैयारी बिहार में जोर शोर से देखने को मिल रही है। इसी बीच छपरा जिले के सदर अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट स्थापित किया जाएगा। इस इस प्लांट पर सत्तावन दशमलव एक दो लाख की अनुमानित लागत आएगी। इस बाबत जिलाधिकारी ने बताया है कि Bill and Melinda Gates Foundation के सहयोग से जिले में ऑक्सीजन प्लांट को स्थापित किया जाएगा। इसकी क्षमता लगभग एक हजार एल पी एम होगी। मंत्री श्रवण कुमार ने गांव-गांव में रोजगार की जानकारी मुहैया करवाने की कही बात। Covid-19 के बढ़ते मामलों के बीच जहां एक तरफ बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने की चुनौती बिहार सरकार के सामने है, वहीं दूसरी तरफ बेरोजगारी का दंश झेल रहे आम नागरिक को भी उसे निकालने की चुनौती है बिहार सरकार के सामने मौजूद है। वहीं इस बीच ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने कहा है कि ग्रामीण परिवार के अकुशल शारीरिक श्रम कार्य करने के इच्छुक वयस्कों को एक वित्तीय वर्ष में कम से कम सौ दिन की गारंटी युक्त रोजगार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से प्रारंभ की गई मनरेगा योजना वर्तमान कोरोना संक्रमण काल में वरदान साबित हो रही है। कोरोना संक्रमण के कारण बाहर अन्य राज्यों से लौटे लोगों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए विभाग तत्पर है। इसके लिए जिलों को निर्देश दिया गया है कि जिस प्रकार ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना महामारी से बचाव के लिए लाउडस्पीकर से प्रचार करना है, जिस प्रकार ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना महामारी से बचाव के लिए लाउडस्पीकर से प्रचार किया गया है, उसी प्रकार रोजगार मुहैया करवाने के लिए भी लाउडस्पीकर का इस्तेमाल किया जाए। साढ़े तीन साल बाद विधायकों और कार्यकर्ताओं के साथ रूबरू हुए लालू यादव। लंबे अरसे के बाद लालू प्रसाद यादव की एंट्री के बाद बिहार के सियासी महकमे में मानो उनके समर्थकों के बीच आशा की किरण जाग सी उठी है, जिसके तहत बीते दिन करीब साढ़े तीन साल के बाद लालू प्रसाद यादव ने वर्चुअल माध्यम से अपनी पार्टी के नेता विधायकों से मुलाकात की। इस बारे में कार्यक्रम पहले ही तय था कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव नेताओं के साथ एक मीटिंग करेंगे। इस क्रम में लालू यादव की अध्यक्षता में राजद की वर्चुअल मीटिंग दोपहर दो बजे की जगह दो बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू हुई। इस दौरान लालू यादव ने कहा कि हम बीमार हैं और इस हालत में कहीं नहीं जा रहे हैं, जैसे ही ठीक होंगे आप सबके बीच में आएंगे। उन्होंने राजद विधायकों और नेताओं को संबोधित करते हुए कहा कि आप सभी पूरी तरह से अपने गरीब लोगों की सेवा करें, हर तरफ तबाही है, सबकी मदद करें। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। पानीपत की पहली लड़ाई में जीत के बाद बाबर ने 1526 में तत्कालीन भारत की राजधानी अकबराबाद आगरा में आज के दिन प्रवेश किया। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह में इसी दिन से शुरू हुआ था। बंगाल और हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और अभिनेता पंकज मलिक का जन्म 1905 में आज के दिन हुआ। भारतीय संविधान के विशेषज्ञ एवं पद्म भूषण से भी सम्मानित सुभाष कश्यप का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में आज के दिन हुआ। महाराष्ट्र के प्रसिद्ध समाज सुधारक और दलितों के हितैषी छत्रपति साहू महाराज ने दुनिया को अलविदा उन्नीस सौ बाईस में आज के दिन कहा। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे अनिल अग्रवाल की। अनिल अग्रवाल का जन्म बिहार की राजधानी patna में उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। अनिल अग्रवाल वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के फाउंडर और चेयरमैन हैं। इतना ही नहीं, अनिल अग्रवाल 2017 आईसीसी में आईफा ग्लोबल बिजनेस फोरम का हिस्सा भी बने थे। अनिल अग्रवाल का जन्म राजधानी patna में हुआ था। वहीं उन्होंने patna से अपनी पढ़ाई पूरी की थी। उनके पिता भी एक उद्योगपति ही थे, जिनका काम एल्यूमिनियम के कंडक्टर बनाने का था। हालांकि अनिल अग्रवाल उन्नीस साल की उम्र में ही patna छोड़कर चले गए थे, जिसके बाद वो मुंबई रवाना हो गए थे, जहां पर उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। अनिल अग्रवाल ने अपने करियर में कंपनी को उन्होंने स्टारलाइट इंडस्ट्रीज को पहला प्राइवेट सेक्टर कंपनी बनाया था, जिसमें कॉपर मेटल और रिफाइनरी में अपने उद्योग की स्थापना की थी। बिहार में कोरोना के मिले 11,000 से ज्यादा मामले। कोरोना संक्रमण के मामले में थोड़ी कमी देखने को मिल रही है। लॉकडाउन का असर अब दिखने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में ग्यारह हजार दो सौ उनसठ मामले सामने आए हैं, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या एक लाख दस हजार आठ सौ चार पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में दो सौ तेरह, अरवल में एक सौ चौबीस, औरंगाबाद में पाँच सौ बानवे, बांका में एक सौ तीस, बेगूसराय में पाँच सौ पैंसठ, भागलपुर में तीन सौ बहत्तर, भोजपुर में एक सौ तीन, बक्सर में पैंतालीस, दरभंगा में एक सौ इक्कीस, east Champaran में चार सौ इक्यावन, Gaya में चार सौ तीन, गोपालगंज में तीन सौ पैंसठ, jamui में दो सौ उन्नीस, jehanabad में सत्तर, kaimur में चौदह, katihar में दो सौ अट्ठाईस, khagaria में दो सौ सड़सठ, kishanganj में एक सौ छह, lakhisarai में तिरासी, madhepura में दो सौ उनसठ, madhubani में तीन सौ उनचालीस, munger में दो सौ निन्यानवे।
muzaffarpur में तीन सौ अड़तालीस, nalanda में दो सौ सैंतीस, nawada में एक सौ सत्ताईस, Patna में सोलह सौ छियालीस, purnea में तीन सौ बहत्तर, rohtas में एक सौ इक्यानवे, saharsa में दो सौ संतानवे, samastipur में पाँच सौ चौहत्तर, saran में तीन सौ अड़सठ, shiekhpura में दो सौ चार, sheohar में नब्बे, sitamarhi में एक सौ दस, siwanm में तीन सौ उन्नीस, supaul में तीन सौ अठारह, vaishali में तीन सौ तेईस, west Champaran में तीन सौ तीन मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही चौसठ ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के रहने वाले हैं, लेकिन इनके सैंपल बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में तेरह हजार तीन सौ चौसठ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार लाख सतहत्तर हजार तीन सौ नवासी पर पहुंच गई है। केंद्र सरकार ने पंचायती राज संस्थाओं के लिए जारी की राशि। केंद्र ने हाल ही में राज्यों को सात सौ इकतालीस दशमलव आठ करोड़ की राशि दे दी है, जिसकी जानकारी सांसद सुशील कुमार मोदी ने दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर इस साल बिहार की पंचायती राज संस्थाओं को मिलने वाली तीन हजार सात सौ नौ करोड़ की राशि में से कोरोना से मुकाबले के लिए पहली किश्त के तौर पर सर्वाधिक सात सौ इकतालीस दशमलव आठ करोड़ केंद्र सरकार ने दो महीने पहले ही जारी कर दी है। इसके पहले पिछले दो मई को राज्य आपदा राहत कोष में भी केंद्र ने बिहार को पाँच सौ छियासठ दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए दिए हैं। इसकी आधी राशि कोविड के रोकथाम पर खर्च की जा सकती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कोरोना संक्रमण के मद्देनजर शर्तों को शिथिल कर दो महीने पहले ही पहली किश्त की राशि के तौर पर पच्चीस राज्यों के लिए आठ हजार नौ सौ तेईस दशमलव आठ करोड़ रुपए केंद्र ने जारी कर दिए थे। हेलो कौन फेम भोजपुरी स्टार रितेश पांडे ने कोरोना काल में की सगाई। हेलो कौन फेम भोजपुरी स्टार रितेश पांडे ने कोरोना काल में सगाई कर ली है। उनकी सगाई की फोटो इंस्टाग्राम पर वायरल हो रही है, जिसे भोजपुरी के जाने माने एक्टर संजय पांडे ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया है। इस फोटो में रितेश पांडे अपनी होने वाली पत्नी को अंगूठी पहनाते नजर आ रहे हैं। फोटो के साथ संजय पांडे ने लिखा है, सगाई की बहुत बहुत बधाई रितेश पांडे, जिसके बाद फैंस ने भी उन्हें खूब सारी बधाई दी है। तेज प्रताप यादव ने मनाया मदर्स डे। samastipur के हसनपुर सीट से विधायक और पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी के बड़े पुत्र तेज प्रताप यादव ने मदर्स डे के मौके पर खास अंदाज में अपनी मां को बधाई दी है, जिसके तहत उन्होंने एक वीडियो शेयर किया है, जिसको शेयर करते हुए उन्होंने लिखा कि जीवन में जब कभी कठिनाई रूपी धूप तेज हुई तो मां के अमूल्य सुझाव रूपी परछाई ने उस परेशानी से निकलने में मदद की। कहते हैं दुनिया के किसी भी रिश्ते को छोटा या बड़ा कहना सही नहीं होगा, लेकिन जो रिश्ता माँ का है उसके आसपास कोई भी नहीं है, दूर दूर तक नहीं। नीरज कुमार ने तेजस्वी यादव पर साधा निशाना। जदयू ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला बोला है। मिली जानकारी के अनुसार सामुदायिक भवन या स्कूल में राज्य द्वारा Covid-19 सेंटर खोले जाने का निर्णय लिया गया है, जिसके बाद ही पूर्व मंत्री और जदयू के एमएलसी नीरज कुमार ने पूछा कि अधिकार आपको किसने दिया है। उन्होंने आगे कहा कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का कोरोना आपदा से राजनीतिकरण का प्रकटीकरण है। राजद के नाम पर Covid Care Center चलाने का अधिकार आपको किसने दिया? कोरोना वैश्विक आपदा है, आपदा का राजनीतिकरण अक्षम्य है।
मार्च 2022 तक 36 करोड़ भारतीयों को मिलेगी स्पुतनिक वी वैक्सीन। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच भारत में अलग अलग वैक्सीन लगाई जा रही है। इसी बीच रूस से भेजी गई स्पुतनिक वी वैक्सीन भी जल्द ही भारत के लोगों को लगाई जाएगी। खबरों की माने तो अगले साल 31 मार्च 2022 तक करीब 36 करोड़ भारतीयों को रूस की कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी लग चुकी होगी। मई 2021 से लेकर के मार्च 2022 के बीच भारत में करीब तीन सौ इकसठ मिलियन वैक्सीन यानी करीब छत्तीस करोड़ से ज्यादा कोरोना वैक्सीन का इंतजाम सुनिश्चित हो चुका है। भारत में वैक्सीन के इंतजाम से जुड़े अधिकारियों के हवाले से यह जानकारी सामने आई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इसी महीने की शुरुआत में 1 मई को भारत को पहली खेप में स्पुतनिक वी की 15 लाख डोज मिल चुकी है। मोहम्मद शमी ने विराट कोहली के व्यवहार को लेकर किया बड़ा खुलासा। भारतीय टीम के प्रमुख तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने विराट को लेकर एक दिल जीतने वाली बात कही है। क्रिकबज के साथ बातचीत में शमी ने कहा कि विराट हमेशा अपने तेज गेंदबाजों का समर्थन करते हैं, साथ ही हमें मैदान पर गेंदबाजी के दौरान पूरी छूट देते हैं। वो केवल तभी बीच में आते हैं जब हमारी योजना सफल नहीं होती, नहीं तो हम स्वतंत्र हैं, हम जैसा चाहते हैं वैसा कर सकते हैं। विराट हमेशा से बहुत सहयोगी रहे हैं। विराट ने कभी भी हम में से किसी पर कोई भी दबाव नहीं डाला है। ज्यादातर एक गेंदबाज के दिमाग में संदेह होता है कि वो अपने कप्तान के पास जाए या नहीं, लेकिन विराट के साथ ऐसा कभी नहीं हुआ है। वो हमारे साथ मजाक करते हैं, ऐसा व्यवहार करते हैं मानो हमारे बचपन के दोस्त हो। लोगों के पास Covid-19 वैक्सीन सर्टिफिकेट होना है बेहद जरूरी। देश में 18 साल से अधिक उम्र के नागरिकों को वैक्सीन लगनी शुरू हो गई है। ऐसे में अगर आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई है तो जल्द से जल्द जाकर लगवाएं। अगर आपने अपनी कोरोना वैक्सीन की पहली डोज या फिर दोनों डोज ले ली है तो आपको अब इसके लिए Covid-19 वैक्सीन सर्टिफिकेट डाउनलोड करना काफी जरूरी है। जब आप वैक्सीन लगवाते हैं तो उसके बाद वो वैक्सीन सेंटर आपको Covid-19 वैक्सीन सर्टिफिकेट की एक प्रिंटेड कॉपी जारी करता है। वहीं यूजर चाहे तो कोविन पोर्टल या फिर आरोग्य सेतु ऐप से Covid-19 वैक्सीन सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें, सर्टिफिकेट इस बात का सबूत है कि आपने वैक्सीन ले ली है। इसके साथ ही यह इसका प्रमाण भी है कि Covid-19 वायरस से इन्फेक्टेड होने की संभावना भी काफी कम है। इसके साथ ही आप सफर के दौरान भी इस सर्टिफिकेट को अपने साथ लेकर घूम सकते हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 9 मई को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम चौवालीस हजार एक सौ सत्तर रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार एक सौ सत्तर रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव सड़सठ हजार पांच सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत बानवे दशमलव पांच तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल पचासी दशमलव पांच तीन रुपए प्रति लीटर था। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के पूर्व अध्यक्ष के गुजर जाने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जताया शोक। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के पूर्व अध्यक्ष प्रेम नारायण सिंह ने बीते दिन दुनिया को अलविदा कह दिया है। जानकारों की माने तो 90 वर्ष से अधिक आयु के थे और लंबे समय से अस्वस्थ चल रहे थे। उनके निधन से शिक्षा जगत शोकाकुल और मर्माहत हो गया है, जिसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपनी शोक संवेदना में कहा कि प्रेम नारायण सिंह एक कुशल शिक्षक और समाजसेवी थे। उनके निधन से शैक्षणिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूर्णीय क्षति हुई है। इसके साथ ही All India Federation of Teachers Association ने भी इस मौके पर दुख जताया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अंसार आलम, मृत्युंजय कुमार, साक्षी भूषण कुमार, राज राकेश कुमार साहू, सुमन अनामिका कुमारी, सुरेश शाह, अनुराधा प्रिया, राकेश कुमार, अजय कुमार सिंह, नंदनी कुमारी, साजन मांझी, नंदन कुमार, सोनम सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपको नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बीते कुछ दिनों से Covid-19 के मामलों में लगातार देखी जा रही गिरावट का अहम कारण आखिर क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।